त्रिभुज के तीनों लंब के मिलान बिंदु को क्या कहते हैं? लंब केंद्र कहते हैं। ठीक है, क्या कहेंगे? लंब केंद्र। देखो अब हम लोग पहले सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि अंतः केंद्र क्या होता है, बाह्य केंद्र क्या होता है, मध्य केंद्र और लंब केंद्र क्या होता है, इसको पहले हम लोग समझ लेते हैं। बस इतना ध्यान में रखना है, जो तीनों त्रिभुज के तीनों जो लंब का मिलान बिंदु होता है उसको हम लोग लंब का केंद्र कहते हैं। अब हम लोग एक एक करके इसको समझ लेते हैं कि अंतः केंद्र क्या होता है, बाह्य केंद्र क्या होता है, मध्य केंद्र क्या होता है और लंब केंद्र क्या होता है। ठीक है, देखो ये हमारा त्रिभुज है, ये हमने क्या कर दिया, त्रिभुज। क्लियर। इस त्रिभुज के ये जो आंतरिक कोण है, ये अंदर वाला कोण है ना, आंतरिक कोण का ये हमारा समद्विभाजक है, कोणों को समद्विभाजित करने वाला ये रेखा है। ठीक है, ये कोण ये कोण बराबर हो जाएगा, इसको हमने खींचा। उसके बाद एक इस कोण का समद्विभाजक खींचा, इस कोण का भी समद्विभाजक खींचा, ये दोनों कोण बराबर, ये दोनों कोण बराबर। तो इन तीनों ही रेखाओं का जो मध्य बिंदु है, सॉरी कटान बिंदु है, मिलान बिंदु है, इस बिंदु को हम लोग बोलेंगे अंतः केंद्र। याद रहेगा, ये आंतरिक कोण का समद्विभाजक का जो मिलान बिंदु है उसको हम लोग अंतः केंद्र बोलेंगे। इस केंद्र को केंद्र मान के हम क्या कर सकते हैं, एक आंतरिक वृत्त खींच सकते हैं ऐसे। ठीक है, ऐसे एक हम लोग एक वृत्त खींच सकते हैं, आंतरिक वृत्त। ठीक है, क्लियर। चलो, तो इसको हम लोग अंतः केंद्र बोलेंगे। उसके बाद हम देख लेंगे जो बाह्य केंद्र होता है वो क्या होता है। बाह्य केंद्र उसको कहेंगे, ये भुजा है ना, भुजाओं का लंब समद्विभाजक का मिलान बिंदु, लंब समद्विभाजक, ये हमारा भुजा है। ठीक है, इस बिंदु को हम लोग मध्य बिंदु ले लेते हैं। मध्य बिंदु लेकर के हम एक लंब खींचते हैं, लंब जो 90 डिग्री का होगा। ठीक है, पुनः हम इस भुजा में मध्य बिंदु लेकर के हम क्या करेंगे, इस मध्य बिंदु पर एक लंब खींचेंगे। ठीक है, शीर्षों से मतलब नहीं है इसमें, लंब खींचेंगे तो ये लंब समद्विभाजक हो गया, 90 डिग्री पर खींच दिए। पुनः हम इस भुजा को लेकर के आधा में, यानी इस भुजा का एक मध्य बिंदु लेंगे और उस पर एक लंब खींचेंगे, 90 डिग्री का कोण बनाएँगे। तो इसका, इन तीनों का जो मिलान बिंदु होगा इसको हम लोग कहेंगे बाह्य केंद्र। क्या कहेंगे इसको? बाह्य केंद्र। और इसको केंद्र मान करके हम क्या कर सकते हैं, ये बाहर से एक वृत्त खींच सकते हैं, ऐसे, ऐसे, ठीक है। जब बनाओगे ना तो बन जाएगा, ऐसे बन जाएगा। ऐसे हम लोग एक वृत्त इस तरह से खींच सकते हैं बाहर की ओर से। तो ये हमारा हो गया बाह्य केंद्र। याद रहना है कि भुजाओं का लंब समद्विभाजक, ये भुजाओं, ये दोनों ही, ये जो भुजा है इसका समद्विभाजक और लंब 90 डिग्री वाला, ठीक है। उसके बाद मध्य केंद्र क्या होता है? शीर्षों से, शीर्षों से भुजा का समद्विभाजक, शीर्षों से भुजा का समद्विभाजक, इस शीर्ष से और ये जो भुजा है इसका समद्विभाजक, ये दोनों बराबर होगा, ये दोनों बराबर होगा, ये दोनों बराबर होगा। इसका कोण की हम बात नहीं कर रहे हैं। बाह्य केंद्र में लंब होना चाहिए, 90 डिग्री होना चाहिए, और मध्य केंद्र में हम लोग इसमें जो है ये इस कोण की बात हम नहीं करेंगे, ठीक है। कितने डिग्री है उससे मतलब नहीं है, बस इतना ध्यान रखना है कि शीर्ष से हम इस भुजा को समद्विभाजित करेंगे, बराबर भागों में बांटेंगे। क्लियर? तो ये हो जाएगा, ये जो मिलान बिंदु है ये हमारा मध्य केंद्र हो जाएगा। समझ में आया बात? मध्य केंद्र, केंद्र को हम लोग केंद्रक भी बोलते हैं, याद रहेगा। चलो, लंब केंद्र क्या होता है? देखो, भुजाओं, भुजाओं पर शीर्षों से जो लंब डालते हैं, लंब डाल देना, यानी भुजाओं से शीर्षों पर डाला गया लंब, उसको हम लोग लंब, तीनों लंबों का जो मिलान बिंदु होता है उसको हम लोग लंब केंद्र कहेंगे। थोड़ा समझने में परेशानी हो सकता है, परेशानी क्या, कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ देखो, ये हमारा भुजा है, शीर्ष पर हम लंब डालें। ये जरूरी नहीं है कि ये दोनों कितना है, बराबर है या नहीं है, कम ज्यादा है, थोड़ा कम ज्यादा, बेसी ज्यादा, वो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। बस शीर्ष से हम क्या करेंगे, भुजा पर लंब डालेंगे, शीर्ष से इस भुजा पर लंब डालेंगे, मतलब 90 डिग्री का कोण बनाएँगे। यहाँ इस शीर्ष से इस भुजा पर हम लोगों ने 90 डिग्री का कोण बनाया और तीनों जिस बिंदु पर मिला उसको हम लोग लंब केंद्र कहेंगे। कोई दिक्कत? समझ में आई बात? चलो, तो इसमें तो इसमें यही कहा है कि त्रिभुज के तीनों लंब के मिलान बिंदु को क्या कहते हैं? तो लंब केंद्र कहते हैं। I hope आप लोग को समझ में आया होगा, नहीं? चलो।